वाड़ी नगर परिषद क्षेत्र में अवैध रूप से चल रहे वेलट्रीट अस्पताल पर शुक्रवार को आग लगने से चार लोगों की मौत हुई है। पिछले पाँच से छह साल से धड़ल्ले से चल रहे वेलट्रीट मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल का भांटा अब खुलने के कगार पर आया है। गौरतलब है कि 2015 में इस अस्पताल के लिए सिविल सर्जन से अनुमति मिली थी, लेकिन अस्पताल के संचालकों ने अनुमति कैसे प्राप्त की, यह रोचक सवाल है। अस्पताल के पास अनुमति न होने का खुलासा हुआ है। बताया जाता है कि वर्ष 2018 में एक फर्जीवाड़ा अस्पताल संचालकों द्वारा किए जाने का मामला उजागर हुआ था। अस्पताल की अनुमति को रिन्यूअल करने के लिए नगर परिषद की अनुमति आवश्यक थी। उस समय मुख्य अधिकारी राजेश भगत ने अनुमति के लिए मना किया तो नगर अध्यक्ष के जाली हस्ताक्षर का इस्तेमाल कर बनावटी प्रमाण पत्र हासिल किया था। बोगस प्रमाण पत्र के आधार पर प्रशासन के साथ धोखाधड़ी करने वाले संचालकों का खुलासा हुआ है। इस संदर्भ में स्थानिक नेताओं ने जिलाधिकारी, सिविल सर्जन व पुलिस प्रशासन तथा स्थानिक नगर परिषद में भी शिकायत की गई थी। बताया जाता है कि कांग्रेस नेता नाना पटोले का मुख्य आशीर्वाद इस संचालक पर है, उस कारण मामला दब जाता था। वेलट्रीट अस्पताल को कोविड 19 की अनुमति के बिना चल रहा था। यहाँ पॉजिटिव मरीजों का उपचार किया जाता था। यह अधिकार किसने दिया, ये भी बड़ा सवाल है। इस अस्पताल में मरीजों के जान के साथ खिलवाड़ होता था। सिर्फ पैसों के लिए यह अस्पताल चल रहा था। अगर कोई इस पर आवाज उठाता है तो जाली आरोप में फंसाने की धमकी दी जाती थी। इस हादसे में जिनकी मृत्यु हुई है, इसके जिम्मेदार अस्पताल संचालक व प्रशासन होने का दावा क्षेत्र में कर रहे हैं। वेलट्रीट अस्पताल की इमारत किराए पर है। इमारत मालक के तकरीबन एक करोड़ किराया बाकी होने की जानकारी है। हादसे में जिसकी मृत्यु हुई, उसके परिवार को 25 लाख की मुआवजा देने की विविध संगठनाओं द्वारा मांग जोरों पर उठ रही है। साथ ही अस्पताल के संचालक डॉक्टरी परवाना रद्द कर उसके ऊपर कार्रवाई कर फांसी से चढ़ाने की मांग भी हो रही है। 302 के तहत मामला दर्ज करने की मांग हो रही है। BCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।